Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करें Question No. 7 और ये जो Question No. 7 है एग्जैक्टली सेम है Question No. 5 के, बस केवल वर्डिंग्स में चेंज किया है, जो नंबर्स हैं वो एकदम एग्जैक्टली सेम है। तो यहाँ पे कह रहा है कि a dealer buys a wristwatch for rupees 225 और Question No. 5 में बोला है कि a retailer buys a radio for rupees 225। मतलब यहाँ पर डीलर बोल दिया है और वहाँ पर रिटेलर है, और यहाँ पर wristwatch है तो वहाँ पर क्या है, रेडियो है। तो खैर सेम दिया हुआ है। और यहाँ बोला कि spends rupees 15 on its repairs, यहाँ बोल रहा है कि रिपेयर करने में 15 रुपीज़ लग रहा है और वहाँ बोला है कि ओवरहेड एक्सपेंस जो है 15 रुपीज़ है। तो दोनों सिमिलर हैं, दोनों बातें सेम कर रहा है, थोड़ा सा यहाँ पे अलग वर्ड का यूज कर दिया है। ठीक है, चलिए सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर दे दिया है CP, CP of the wristwatch equal to दिया है 225 रुपीज़ और इस पे रिपेयर में लग रहा है 15 रुपीज़। तो ये जो रिपेयर में लग रहा है इसी को बोलते हैं हम लोग ओवरहेड एक्सपेंस, एंड दिया हुआ है overhead, overhead expense, overhead expense दिया हुआ है 15 रुपीज़। तो यहाँ पर जो इफेक्टिव सीपी होगा, एक्चुअल में जो उसका कास्ट प्राइस होगा वो इसको बोलते हैं इफेक्टिव सीपी। एक्चुअल में जो होगा वो इन दोनों को ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि उसे खरीदने में और रिपेयर करने में जो टोटल लगा है मतलब पैसा, वो टोटल मिलाकर बोलते हैं उसको कॉस्ट प्राइस। यहाँ पर ऐड करें कितना मिल जाएगा, 240 मिल जाएगा। और एसपी भी दे दिया है, SP of the wristwatch, मतलब कि सेलिंग प्राइस भी क्या है, सॉरी wristwatch की सेलिंग प्राइस दे दिया 300 रुपीज़। ओके, तो अब आप यहाँ पर निकाल सकते हैं गेन परसेंट या Profit percent, क्योंकि यहाँ पर देखिए इफेक्टिव सीपी जो है क्या है, 240 रुपीज़ है और जो एसपी है वो 300 है, वो ज़्यादा है। एसपी क्या है, सीपी से ज़्यादा है, इसीलिए सो यहाँ पर आप निकाल सकते हैं Profit percent, Profit percent equal to हो जाएगा क्या, एसपी में से माइनस करेंगे सीपी, डिवाइड करेंगे सीपी से, और इस पूरे फ्रैक्शन में मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड से, तो यहाँ पर निकलेगा क्या, एसपी क्या है 300 माइनस ये है आपका 240 डिवाइडेड बाई सीपी कितना है 240 यूज करेंगे, नीचे भी यहाँ पर 240 मल्टीप्लाइड बाई 100, यहाँ पर 300 में से 240 माइनस करेंगे तो कितना आएगा, 60 आएगा, 240 इंटू ये हो जाएगा 100। देखिए जीरो कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर होता है और सिक्स वन जा सिक्स, टेन हो जाएगा, टू टू जा फोर, टू फाइव जा टेन, फिर टू वन जा टू और टू फाइव जा टेन, यहाँ फाइव बचा, यहाँ फाइव बचा, कितना आ जाएगा फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, मतलब कि ट्वेंटी फाइव परसेंट होगा गेन, Profit percent. ओके, तो जितना ज़्यादा हो सके लाइक कर दीजिए और कमेंट जरूर करिए कुछ ना कुछ, अपने दोस्तों को शेयर करिए। Thank you so much for watching, bye.